महारजी में पूछे में पूछे भएगे, पूछे भईया सनातन दर्म के पालन करने वाले लोग हैं हमारे यहां पुन्य पाप की भावना बताई गई है सबसे बड़े पाप गव गात आदी बताई गए हैं लेकिन उसे भी बड़ा गात विश्वास गात बताया गया है आपके जो उद्ध उठाकरे जी हैं इनके साथ विश्वास गात हुआ है और इसी बात की पीड़ा बहुत सारे लोगों के मन में है तो आज हम यहां पर उनके अनुरोध पर आए उन्होंने स्वागत किया हमने उनसे यह कहा है कि हम सब के मन में इस बात की पीड़ा है कि आपके साथ विश्वास गात हुआ, जब तक उनहां महाराश्ट के मुख्यमंतरी की कुर्सी पर आप विराजमान नहीं हो जाते, तब तक हम लोगों के मन का यह जो दर्द है, यह दूर नहीं हो सकती है, तो उन्होंने कहा है कि जैसा आप लोगों का शिरवाद होगा हम करे देखिये किसका हिंदू तो असली है, तो यह जानना पड़ेगा, कि जो विश्वास गात करे वो हिंदू नहीं हो सकता है, जो विश्वास गात सहले, वो तो हिंदू होगा, क्योंकि उसके साथ विश्वास गात हुआ है, तो जिन लोगों ने विश्वास गात किया, वो कैस से हिंदू हो सकते हैं। बाई हम कह रहे हैं कि उद्धो ठाक्रे जी के साथ विश्वादगात हुआ है। अब इसे में आप समझ लीजिए। इसलिए पूरे महाराष्टर की जनता इस बात से इडित है। सब के मन में इस बात का दर्द है। चुनावा में इस बात का पता भी चल चुका है। अब तो ये बात प्रमानित हो चुकी है कि महाराष्टर की जनता इस बात को मानती है। कि उद्धव ठाकेत जी के साथ विश्वास गात हुआ है और ये ठीक नहीं है ये जनता का भी अनादर है जनता जिसके लिए भाउमत देती है उसको उसके समय तक के लिए बनाई रखना चाहिए बीच में सरकार को तोड़ देना और बीच में जनमत का अनादर करना ये होगा तो वही तो कहेंगे हमें राजनिती से लेना देना नहीं है लेकिन विश्वास घात तो हमारे हां पाप बताया गया है ये तो धर्म का मामला है ना पाप और पुर्णिया और इस बारे में कौन बोलेगा राजनिता बोलेगा इस बारे में तो धर्माचारी ये और उसी का विदिविदान के साथ पालन वद्व ठाकरे जी ने सपरिबार किया है। जैसे सवराष्ट्रे सोमनाथम पहले कहा सवराष्ट्र माने पता उसके बाद कहा सोमनाथ उसी तरह से केदारम हिमवत प्रिष्ठे जो केदार है वो हिमाले के प्रिष्ठबाग में है। इल्ली में बनेगा यह अनदिकार चेश्टा है और यह नहीं होना चाहिए। रही बहूत सारी राजनीति को वज़े हैं हमारे सभी जो हमारे धर्मस्थान हैं वहाँ पर गोटाला होगया। 228 kg सोने का घोटाला हो गया, आप पद्रकार लोग क्यों नहीं उठाते हो, तो जब वहाँ पर घोटाला हो गया, तो अब आप दिली में केदारनाथ बना लोगे, वहाँ पर फिर दूसरा घोटाला करोगे, 228 kg सोना केदारनाथ से गाइब कर दिया गया, ये कहां का नियम है, है क्यों नहीं उठाते हो प्रेट्स वाले इस बात को आज तक कोई जाज तक नहीं बैठाई गई थ f2 18 किलो सोना का घोटा ला के डानात में हो गया काउन जिम्यदार है यह इस बारे में जाटती होती है क्यों बाइस बारे में निर्णा नहीं होता है और आप आप कहेंगे हम दिली में ही के तारणाप बना लेंगे यह नहीं हो सकता है क्लिए कि अंपको का हैं हमारे पास आए थे उन्होंने प्रडाम किए हमारा ऱ्युंप है हम लोग आशिरवाद देंगे जो आएगा उसको आशिरवाद देते हैं औरे मुदी जी हमारे नहीं ने हमारे जरीए कोई हमकोई लाइजनर नहीं है हमको श्रद्धा पूर्वक उन्होंने बुलाया था हम जैसा कि हमारा नियम है श्रद्धा से बुलाने पर जाते हैं हम आए उन्होंने पादु का पूजन किया और अपनी जो उनकी अपनी बाते थी वो भी हमारे सामने रखी हमने उनको सुन लिया ये जो बात हम कह रहे हैं वो हम अपने मन की बात कह रहे हैं और पूरे महाराश्टर की जुनता की बात है नीजनेशन अब वाटसेप पर खपरों के ताजा अपडेट के लिए नीजनेशन के इस QR कोड को स्कैन करें